दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे चैनल में स्वागत है इससे पहले हम Rich Dad Poor Dad Book की समली लेके आए थे जिसके बाद हमारे सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर Think and Grow Rich Book को बहुत गहराई से पढ़ने के बाद हम ये समली लेके आए हैं दोस्तों Think and Grow Rich Book को नेपोलियन हिल ने 500 से ज़्यादा सेल्फ मेड मिलियनियर्स का इंटर्व्यू लेने के बाद लिखा था तो चलिए पांच पॉाइंट में इस बुक को समराइस करते हैं और जानते हैं इस बुक के बारे में नमबर वन दोस्तों नेपोलियन हिल ने सारे सक्सेस्फुल लोगों के अंदर एक कॉमन चीज नोटिस करी कि सारे सक्सेस्फुल लोगों के अंदर अपने गोल्स को पाने के लिए एक बनिंग डिजाय थी बनिंग डिजाय यानि अपने गोल्स को पाने की एक कभी ना कम होने वाली एक इच्छा थी जिसने उनको हमेशा अपने गोल्स को अचीव करने का होसला दिया इसके अनुसार, इमेजनेशन व्यक्ति की सबसे शक्तिशाली शक्ति होती है जो कि उसे अपनी जिन्दगी में सफल होने का सीधा रास्ता दिखाती है एक क्लियर टार्गेट बनाए अपने गोल्स का एक क्लियर ब्लूपरिंट बनाना बहुत जरूरी है ताकि आप अपने गोल्स को और सपश्ट रूप से जान सकें 4. Think and Grow Rich बुक में नेपोलियन हिल ने कुछ जरूरी बातों को बताया है जिनसे सफलता हासिल करने में मदद मिलती है हिल के हिसाब से सकसेस तक ले जाने वाले रस्ते में हर इनसान के सामने बहुत सारे आपस्टिकल्स आते हैं जो उसे सकसेस तक नहीं पहुचने देना चाहते हैं बहुत सारे लोग इस से डर के अपने गोल्स को चेंज कर देते हैं ऐसे टाइम में हिल ने ये बताया है कि दिरता एक जरूरी आदत है जो सफलता हासल करने वाले लोगों को नाकामियों और विफलता के सामने हमेशा टिके रहने के लिए मोटिवेट करता है दोस्तों इस पॉइंट के बारे में हमने अपनी पुरानी विडियो में भी बताया है कि अपनी फील्ड में आपको हमेशा कुछ नाकुछ सीखते रहना चाहिए अगर आप सीखना बंद कर देगे तो आपको अपने गोल्स तक पहुँचने में बहुत प्रॉब्लम होगी दोस्तों हमारी इस समली में बस इतना ही था अगर आप किसी बुक की समली चाहते हैं तो हमें कॉमेंट करके बताएं हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी रिक्वेस्ट पर विडियो बनाए